हेलो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपके सामने paper cut out text effect मौजूद है। तो ये text effect हम कैसे देंगे? तो मैं एक न्यू डॉक्यूमेंट क्रिएट करता हूँ ट्वेल्व एटी बाई सेवन ट्वेंटी और resolution seventy two, colour mode R G B colours, background contents white, और इसको हमने क्रिएट कर लिया। इस डॉक्यूमेंट के ऊपर मैं एक टेक्स्ट लिखता हूँ, पी पी ए नहीं, इस तरह से नहीं, पी लिखना है और इसकी एक डुप्लीकेट लेयर और डबल क्लिक करूँगा मैं इस पर, इसके बाद ए और इसके बाद एक डुप्लीकेट लेयर और डबल क्लिक किया और P, duplicate layer control J press किया, ई और इसकी एक डुप्लीकेट लेयर फिर आर। तो ये हमारे पी ए पी ई आर यहाँ पे लिखा गया। तो इनको मैं यहाँ पे अलाइन कर रहा हूँ और ए को इनको मैं अलाइन बाद में कंप्लीट अलाइनमेंट इनकी करूँगा। तो इन सारी लेयर्स को सिलेक्ट करने के बाद इनका मैं एक ग्रुप बना दूँ और इस ग्रुप का नाम डाउन शेडो और इसकी एक डुप्लीकेट लेयर ग्रुप की एक डुप्लीकेट लेयर बनाता हूँ यहाँ और इसका नाम टेक्स्ट रखा। अब इन दोनों ग्रुप में सेम लेयर्स टेक्स्ट की मौजूद है। टेक्स्ट वाले ग्रुप की लेयर्स को सेलेक्ट करके राइट क्लिक किया और रेस्टराइज टाइप इसको कर दिया। अब ये तमाम टेक्स्ट जो है ये रेस्टराइज हो चुका है, लेकिन डाउन शेडो में टेक्स्ट, अब मैं टेक्स्ट वाली ग्रुप को डिसेबल करता हूँ और डाउन शेडो वाले ग्रुप की अगर मैं ओपेसिटी कम करूँ तो ये आपको कुछ इस तरह से 46 तक ऐसे नज़र आएगा ये। और टेक्स्ट वाला ग्रुप एनेबल करके मैं इसे ओपन करता हूँ। पी पे मैं अब अफेक्ट दूंगा और इस पी पे अफेक्ट देने से पहले मुझे इसका ट्रांसफॉर्म कंट्रोल करना है, तो कंट्रोल टी प्रेस करूँगा तो यहाँ पे राइट क्लिक करके यहाँ पे मैं डिस्टॉर्ट भी कर सकता हूँ। और दूसरी सूरत इसकी ये है, अगर मैं कंट्रोल टी की प्रेस करके और तब इसे मूव करूँ टेक्स्ट को तो ये यहाँ पे, और यहाँ पे आप इसकी वर्टिकल एंगल इसका देखें माइनस ट्वेंटी पे, मुझे ये twenty five, twenty four, twenty three और ट्वेंटी फाइव के दरमियान में रखना है। तो इसी तरह से मैं ए वाले लेयर पे आया, कंट्रोल टी ट्रांसफॉर्म किया इसको और कंट्रोल को प्रेस करके और डिस्टॉर्ट वाला ऑप्शन यहाँ पे आपको राइट क्लिक करके डिस्टॉर्ट करना, तो ए को किया, अब पी कंट्रोल टी और कंट्रोल को प्रेस करके ही रखा और यहाँ पे पी पे भी कर दिया। और ई की लेयर पे आके कंट्रोल टी ट्रांसफॉर्म और कंट्रोल को प्रेस रखते हुए यहाँ पे भी मैं यहाँ इसका ये इस एंगल पे वर्टिकल एंगल इसका ये कर दिया। आर पे कंट्रोल टी ट्रांसफॉर्म किया और कंट्रोल को प्रेस करते हुए यहाँ पे मैं इसका वर्टिकल एंगल को भी 23 और 24 के दरमियान में ये रखा। अब पी के ऊपर मुझे अफेक्ट देना है तो मैं ब्लेंडिंग ऑप्शन में जाऊंगा और यहाँ से ग्रेडियंट ओवरले, ग्रेडियंट मुझे कौन सा यहाँ पे लेना है, तो बेसिक्स ग्रेडियंट में ये ब्लैक एंड वाइट, वाइट को मैं की लोकेशन 75 और ओके कर रहा हूँ और इसका ब्लेंड मोड नॉर्मल करूँगा यहाँ, और 75 भी यहाँ पे नहीं, यहाँ पे तकरीबन 60 61 और ये यहाँ पे मुझे सूट कर रहा को ओके किया और इसको भी यहाँ पे सिर्फ मुझे ग्रेडियंट ओवरले, एंगल इसका ज़ीरो होगा और स्टाइल इसका लीनियर होगा। ग्रेडियंट बेसिक हमने जो लिया है वो ब्लेंड मोड नॉर्मल और इसकी ओपेसिटी हंड्रेड परसेंट हमने रखनी है, इसको ओके कर। अब मैं इस लेयर को दोबारा से सिलेक्ट करते हुए कॉपी लेयर स्टाइल अगर कर लूँ यहाँ पे और बाकी की चारों layer A P E R वाली चारों लेयर को सिलेक्ट करके यहाँ पे मैं पेस्ट कर दूँ लेयर स्टाइल, तो चारों पे दे सब लेयर पे एक सा वो ग्रेडियंट, एक सा ग्रेडियंट अप्लाई हो जाएगा। अब मुझे शेडो डाउन वाली लेयर पे आके यही काम पी के साथ करना है और इसके ब्लेंडिंग ऑप्शन में जाके मुझे यहाँ पे पहले पैटर्न ओवरले लेना, linear burn, inner shadow, linear burn, black और कलर ओवरले। कलर ओवरले में मुझे नॉर्मल और इसकी ओपेसिटी 50, 51 और पैटर्न नॉर्मल या लीनियर बर्न और इसकी यहाँ पे 50% मैंने रखी हुई है स्केल इसका। और इनर शेडो में ये शेडो आपको यहाँ से जो इनर शेडो नज़र आ रहा है ये ये इसकी वजह से है। इसका साइज़ अगर मैं ज़ीरो कर दूँ तो ये देखिए आप साइज़ मैं बढ़ा रहा हूँ तो ये टेन तक इसका है और चौक इसकी फाइव और एंगल इसका माइनस वन फोर्टी फाइव और लीनियर बर्ड में आप इसको रखें। अब इसके बाद मुझे पैटर्न ओवरले यहाँ पे पैटर्न, ये वाला पैटर्न, ये आपको लेगेसी पैटर्न में यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। लेगेसी पैटर्न में आप अगर कंट्रोल प्रेस करके और इस एरो को पे क्लिक करें तो ये सारे एक साथ ओपन हो जाते हैं। तो लेगेसी पैटर्न में ये pattern ring diagonal line one, ये पैटर्न आपने यहाँ पे चूज़ करना है जो मैंने चूज़ किया है और इसकी ओपेसिटी 55, एंगल इसका 90 डिग्री नॉर्मल और ओपेसिटी 100%, स्केल इसका 55 और इसको मैं यहाँ पे अगर ओके कर दूँ और कलर ओवरले में अगर मैं यहाँ पे ये ग्रे कलर थोड़ा सा वाइट की जगह यहाँ पे मिड में ऊपर वाइट है, नीचे ब्लैक है और मिडल में, यानी इसकी हाईलाइट ज़ीरो हो, शेडो ज़ीरो हो, ब्राइटनेस 55 और या आप दरमियान में 50% इसकी यहाँ पे ये रख सकते। ओके किया और इसको भी हम यहाँ पे ओके कर दें। तो यही काम हम यहाँ पे करेंगे कि कॉपी हम करेंगे इस लेयर स्टाइल को, बाकी लेयर जिन पे अफेक्ट नहीं है उनको सिलेक्ट करते हुए और हम इस लेयर स्टाइल को यहाँ पे पेस्ट लेयर स्टाइल, तो इन सब लेयर्स पे ये स्टाइल ब्लेंडिंग ऑप्शन जो है ये अप्लाई होते हैं। और इस टेक्स्ट ये दो ग्रुप है, एक डाउन शेडो ये वाला ग्रुप है टेक्स्ट का, एक टेक्स्ट का ग्रुप है। अब इस टेक्स्ट वाले ग्रुप की मैं कंट्रोल जे की कॉपी करता हूँ और चूँकि इस पे ग्रेडियंट है अप्लाई किया हुआ हमने, तो मुझे ये यहाँ पे सारे इन सारे लेयर्स के जो अफेक्ट्स है ग्रेडियंट ओवरले मुझे ये यहाँ से डिलीट करने पड़ेंगे और इनको मैं यहाँ डिलीट कर रहा हूँ यहाँ। और इस ग्रुप का नाम मैं यहाँ पे शेडो रख रहा हूँ। अब इस ग्रुप में जितनी भी हमारा टेक्स्ट है उस पर कोई अफेक्ट नहीं, तो हम एक साथ यहाँ पे अब शेडो वाला टेक्स्ट लेयर ग्रुप जो है ये टेक्स्ट के नीचे लेके आते हैं, टेक्स्ट वाला ऊपर, नीचे शेडो, नीचे डाउन शेडो। तो शेडो वाले ग्रुप को सिलेक्ट करते हुए इसके ब्लेंडिंग ऑप्शन में हम गए और यहाँ से ड्रॉप शेडो सिलेक्ट किया। ब्लेंड मोड इसका नॉर्मल, वही इसका हाईलाइट शेडो और हमारे ये ब्राइटनेस 50 और इसको ओके कर दिया। यहाँ पे इसकी आप ओपेसिटी 75 और इसका angle minus one forty five, distance ten, spread zero, size ten और यहाँ पे आप नॉइज 5% तक दे सकते हैं और इसको हमने ओके कर दिया। अब ये है हमारा इस शेडो यहाँ पे आ गया और इस तरह से हमारा अफेक्ट। अब यही अफेक्ट हमने जो ड्राउ शेडो वाले इसको ओपन करेंगे और किसी एक आर पे किसी एक टेक्स्ट को हम यहाँ पे कॉपी करेंगे। कॉपी लेयर स्टाइल कर लिया हमने और ग्रुप को क्लोज कर दिया। यहाँ पे एक कंट्रोल जे और या इस लेयर को ही हम अनलॉक करते हैं और इस लेयर पे हम ये वो जो कॉपी किया अभी हमने वो लेयर स्टाइल हम यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं। तो ये टोटल इस टेक्स्ट पे इस आ, हमारे डॉक्यूमेंट पे ये पूरा अप्लाई हो जाएगा। इनर शेडो यहाँ से हम डिसेबल, और अब इसको हम यहाँ से ऊपर करके यहाँ से भी हम ये इनर शेडो, इनर शेडो डिसेबल कर देते हैं। कलर ओवरले यहाँ पे हम वाइट और पैटर्न ओवरले में ये इसका स्केल 100% और बाकी ब्लेंड मोड नॉर्मल, ओपेसिटी उसी तरह से इसकी 100%, वही हमारा पैटर्न है। 90 डिग्री इसका एंगल है और इसको हम यहाँ पे यहाँ पे हम स्केल इसका कम ज़्यादा करके भी देख सकते हैं। 75 है तो ये कैसा लगता है, 80 करें तो कैसा लगता है। तो ये 80 जो है ये करीब करीब हमारे जो डाउन शेडो है इसके, अगर इस डाउन शेडो वाले में आपको कुछ मज़ीद शेड इनर शेडो जो इसका साइज़ ज़्यादा करना है या चौक इसको चौक ज़्यादा दे के आपने इसको ज़्यादा नुमाया करना, तो आ, ये आर वाले मैं यहाँ पे हूँ, आर पे, तो यहाँ पे अगर मैं चौक ज़्यादा करता हूँ तो ये देखिए ये अंदर के ज़्यादा वो ब्लैक जो एज है उसका ज़्यादा, तो यहाँ पे हमें ये जो है फाइव ये ज़्यादा सूट कर रहा है और साइज़ भी हम यहाँ पे ज़्यादा कम करके इधर देखें तो ये हमें टेन ही सूट कर रहा है यहाँ, और फिफ्टीन तक भी, लेकिन फिफ्टीन से शेड ज़्यादा अंदर आ जाता है और यहाँ पे टेन तक ही हमें ये सूट करेगा। लीनियर बर्न है या कलर डॉज है, आप मुख्तलिफ यहाँ पे ब्लेंड मोड यहाँ पे अप्लाई कर सकते, अप्लाई करके यहाँ से देख सकते हैं। लेकिन सबसे बेहतरीन जो मुझे यहाँ पे ब्लेंड मोड लगा है वो लीनियर बर्न ही ये लगा। तो पे किया और ये हमारा paper cut out text effect ready हो गया। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये पसंद आया होगा और आप तो इसको भी ट्राई करें तो बनाएं, और जहाँ पे आपको अपने डॉक्यूमेंट्स में की ज़रूरत है आप वहाँ पे ये इफ़ेक्ट अप्लाई भी कर सकते हैं। और इसके साथ जब तक एक ये बहुत ही तेज़ी से इफ़ेक्ट दे, दे सकते हैं आप, कोई इतना ज़्यादा इसमें कोई पेचीदा नहीं था मसला, कोई ऐसा पेचीदा काम नहीं था, सिंपल सा काम है। तो जब तक एक नया ट्यूटोरियल, तब तक अल्लाह हाफिज़।